शेक तो आपने बहुत बार पिया होगा, लेकिन गारंटी है इतना टेस्टी शेक आज तक आपने नहीं पिया होगा। ये शेक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान। दो शेक का मज़ा हम एक ग्लास में लेंगे। ये बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं mango milk banana shake.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
मैंगो मिल्क बनाना शेक बनाने के लिए हमने एक मैंगो और एक बनाना ले लिया है, यानी कि ये पका हुआ सा आम और ये पका हुआ सा केला। अगर आपको शेक ज़्यादा बनाना है तो दो आम दो केला ले लें। अगर आपको शेक कम बनाना है तो एक आम एक केला ही ले लें। इसे हम छीलकर बारीक काट लेंगे। आम को भी हमने छीलकर बारीक काट लिया और केला को भी। दो चम्मच बारीक कटा हुआ केला और दो चम्मच बारीक कटा हुआ आम, इसे हम अलग रख लेंगे और बाकी के जो आम और केला हमने काट कर रखे हैं इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे। आपको जितना ज़्यादा मीठा पसंद हो उतनी चीनी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आधी कटोरी चीनी लिया है जो कि ये काफ़ी है। थोड़ी सी आइस क्यूब डालेंगे इसे ठंडा करने के लिए। आप चाहे तो ठंडा पानी भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। एक ग्लास एकदम ठंडा ठंडा सा दूध डालेंगे। एक ग्लास से ज़्यादा दूध ना डालें, नहीं तो ये पतला हो जाएगा। तो शेक हमें गाढ़ा गाढ़ा सा बनाना है। इसे हम एकदम बारीक पीस लेंगे और ये देखिए एकदम गाढ़ा गाढ़ा सा ये शेक बन करके तैयार है। इसे हम निकाल लेते हैं ग्लास में। ग्लास में इसे डालने के पहले हमने जो आम के टुकड़े रखे हैं और केला के टुकड़े, इसे हम डालेंगे। एक एक चम्मच दोनों ही डालेंगे। अब हमने जो शेक तैयार किया है इसको डाल देते हैं और ग्लास को थोड़ी सी हमें खाली रखना है ताकि हम थोड़े से आम और केला को ऊपर से डाल सकें। थोड़ी सी जगह हमने ग्लास में बचा लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ आम और ये जो केला हमने काट कर रखा है इसको भी डाल देते हैं। इस तरीके से इसे एक एक चम्मच ऊपर से भी डालेंगे और नीचे से भी। तो ये जब बीच बीच में मुंह में पड़ता है ना तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसमें ग्रेट किए हुए नारियल डाल देंगे। आप नारियल लच्छा मार्केट से ले सकते हैं या घर पर भी तैयार कर सकते हैं। दो चार स्लाइस नारियल के डाल देंगे। लच्छा भी हमने यूज किया और ये स्लाइस भी हमने यूज किया। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालेंगे जो कि देखने में बहुत अच्छा लगेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। दो चार टुकड़े बादाम के डाल देंगे और थोड़े से पिस्ता डाल देंगे। आप इसे अपने मनपसंद किसी भी चीज़ से गार्निशिंग कर सकते हैं, जैसे कि आप इस पे अनार के दाने डाल सकते हैं या खजूर के टुकड़े डाल सकते हैं। एक बनाना का टुकड़ा हमने बचा लिया था जो कि हम ग्लास के साइड में लगा देंगे, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। बस ये पीने के लिए रेडी है। तो आप भी इस तरीके से मैंगो मिल्क बनाना शेक बना सकते हैं और दो शेक का मज़ा आप एक ग्लास में ले सकते हैं। ये दोनों को मिलाकर बनाएंगे, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आप इसे एक बार बनाकर पियेंगे तो गारंटी है आप इसे बार-बार बनाएंगे और आप इसे पी कर खाएं या खा कर पिए, ये ऐसा शेक बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट, एकदम लाजवाब शेक है। आपने ऐसा शेक आज तक नहीं पिया होगा। एक बार बनाकर पिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये शेक कैसा लगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।